प्यारे बच्चों, SSC का 2023 का कैलेंडर जो आया है, है ना, तो इसमें खुशी गम, कभी खुशी कभी गम, उस टाइप का कैलेंडर आया है। इसमें आपने वैकेंसीज वगैरह तो देख ही ली होंगी। आपकी समस्या कहाँ पे रही है? आपकी समस्या, मुख्य समस्या जो है एक नंबर, वो ये रही है कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की जो वैकेंसी है ना, वो हमें दिखाई नहीं दे रही कैलेंडर में। और कुछ कुछ बच्चों का कमेंट आया, तब मुझे ध्यान आया कि दिल्ली पुलिस की MTS की वैकेंसी तो थी भाई, ये भी तो एक वैकेंसी आनी थी, ये भी दिखाई नहीं दे रही। और तीसरी समस्या ये कि जो बच्चों का कमेंट नहीं आया जो कि आना चाहिए था, SSC GD 2023, ये भी उसमें कैलेंडर में दिखाई नहीं दी। ठीक है, क्या रहेगा इसका परिणाम फिर? क्या वैकेंसी नहीं आएंगी ये? इसके लिए हमें ज़रूरी है कि थोड़ा सा हम अंदाज़ा लगाएं अगर, तो उससे पहले ये जो कैलेंडर आया है, ये देखो आपका 2023-24, मतलब ये जो कैलेंडर आया आपका SSC का, आज ही आया ये, इसको देख लेते हैं। <coughs> कहीं इसमें वैकेंसी नहीं है ये। लास्ट में इसमें सिर्फ इतना इन्होंने कहा है कि आपकी जो MTS, ये देखो ये रहा MTS की वैकेंसी दिल्ली पुलिस की, और एक आपकी कांस्टेबल की वैकेंसी जो है, ये दो वैकेंसी, और किसकी स्पेशली, ये है आपकी दिल्ली पुलिस की MTS की और कांस्टेबल की वैकेंसी। ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, गृह मंत्रालय ने बोला कि ये दिल्ली पुलिस खुद करवाएगी। कौन करवाएगा? दिल्ली पुलिस करवाएगी, यानी कि SSC नहीं करवाएगी। इसका मतलब ये है कि वैकेंसी कैंसिल नहीं हुई है, वैकेंसी तो आएगी पर दिल्ली पुलिस लाएगा। सेम MTS की भी और कांस्टेबल की भी। ये खलबली मची क्यों? इसका रीज़न ये था 2022 का कैलेंडर, ये देखो 2022-23 का कैलेंडर, 6 जुलाई का कैलेंडर है ये। इसमें इन्होंने ये वैकेंसी दे रखी थी, अगर आपने देखी भी होगी, अगर आप ध्यान से जाके देखो तो यहाँ पे 12 नंबर सीरियल में ये देखो MTS की वैकेंसी दिल्ली पुलिस में 2022 की। इन्होंने कहा था कि 7 अक्टूबर को फार्म आएंगे, ठीक है, और जनवरी या फरवरी में पेपर ही हो जाएगा। तो अक्टूबर गया, नवंबर गया, दिसंबर गया, फार्म आई नहीं। इसका मतलब SSC busy इतना रहा, शेड्यूल इसका इतना टाइट था कि कुछ एग्ज़ाम बीच में से उसको स्किप करने पड़े, कुछ एग्ज़ाम उसको लेट करने पड़े। ये MTS वाली नहीं आई, तो लगभग अंदाज़ा तो तभी लग जाना चाहिए था कि MTS की वैकेंसी आनी थी, नहीं आई, तो इसका मतलब दिल्ली पुलिस शायद करवाए। इसके बाद यहाँ पे देखो, ये देखो कांस्टेबल की वैकेंसी दिल्ली पुलिस के अंदर कब आनी थी भाई? इन्होंने लिखा था कि 2 मार्च को आएगी, ठीक है। और एग्ज़ाम कब होना था? इन्होंने बोला था कि अप्रैल या मई में एग्ज़ाम ले लेंगे, मार्च में वैकेंसी आएगी।
फिर बाद में एक बार रिवाइज होके एक बार नोटिस ये भी सुनने में आया था कि ये मार्च से जल्दी आएगी वैकेंसी। फिर अब ये आ रहा है कि भाई अब दिल्ली पुलिस खुद ही कराएगा, SSC करवाएगी नहीं, SSC से आउट हो गई है, कैलेंडर से ही आउट हो गई। तो इसमें चिंता करने वाली ज़्यादा बात है नहीं। ये दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और दिल्ली पुलिस MTS की वैकेंसी जो है वो दिल्ली पुलिस कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। वैकेंसी आ जाएगी, हो सकता है थोड़ी बहुत लेट आए पर वैकेंसी आ जाएगी, और वैकेंसी उतनी ही आएगी जितनी पहले आनी थी। कि वैकेंसी जो है वो दिल्ली पुलिस ही भेजता है SSC को भी, हमें इतने पद निकालने हैं। SSC का काम तो एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है बस, फॉर्म निकालने हैं बस। तो वैकेंसी उतनी ही आएगी, थोड़ा बहुत आगे पीछे आ सकती है, ठीक है, वो चिंता ना करें आप। हाँ, पैटर्न में थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है क्योंकि SSC exam नहीं ले रही, अब एग्ज़ाम दिल्ली पुलिस ले रही है, तो स्पेशली जो कांस्टेबल वाला है उसमें हो सकता है कि वो पैटर्न चेंज कर दे या ना कर दे, बट आप पढ़ते रहो, जो भी पैटर्न रहेगा उसमें कुछ चीज़ें तो सेम रहेंगी। मैथ आएगा ही आएगा, रीजनिंग आएगी ही आएगी, जीएस आएगी आएगी, कंप्यूटर आएगा ही आएगा, चारों चीज़ें आएंगी। हो सकता है वो लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश कुछ ऐड कर दे, कुछ कम नंबर का ज़्यादा नंबर का कर दे, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो तैयारी करते रहिए। SSC GD 2023, ये दुख है कि ये उस कैलेंडर में शामिल नहीं है। उम्मीद करते हैं SSC से कि वो 2023 में इस वैकेंसी को भी इंक्लूड करे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही बच्चों। आप दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और दिल्ली पुलिस MTS की तैयारी अपनी जोर शोर से जारी रखिएगा। कैलेंडर देखकर निराश मत होइए, वैकेंसी पक्का आने वाली है। कहीं ऐसा लगे कि वैकेंसी आए आपके पास टाइम ना हो, तो तैयारी अच्छे से करते रहिए। हमारा notebook ऐप है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा notebook ऐप का। ऐप को डाउनलोड कर लें। ऐप से फ़ायदा क्या होगा, ऐप पे अभी SSC GD के मॉक चल रहे हैं, GD पूरा हो जाएगा तो फिर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के मॉक आपको प्रोवाइड करा देंगे हम। तो जो मॉक है ना उससे अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी, आपको पता लग जाएगा कि कितने पानी में हैं आप और कितने पानी से बाहर हैं, कितना और निकलना है तैर के। तो प्रैक्टिस कर आपकी हो जाएगी और जो आपकी गलतियां हैं उनको सुधारते रहिए। और इसके अलावा 8 PM पे बच्चों मैथ्स की क्लास भी होती है। आप मैथ्स की क्लास चाहें तो मेरी मैथ्स की क्लास समझ में आए तो लगा सकते हैं। 3 बजे अभी एक बार रुकी हुई है नीरज सर की क्लास जो है, 2-3 दिन से हो नहीं रही, अभी स्टार्ट हो जाएगी। उनकी हिंदी की क्लास होती है बहुत ही बेहतरीन, वो भी आप चाहें तो लगा सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम से जुड़ना चाहें मेरे से तो आप टेलीग्राम का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अभी के लिए बच्चों इतना ही, पढ़ते रहिए और मस्त रहिए।